बजट सेशन 2023 फरवरी एक से शुरू होने जा रहा है, जो कि लगभग 10 फरवरी तक चलेगा। खबरों के अनुसार इसका सेकेंड फ़ेज़ मार्च 6 से अप्रैल 6 तक होगा। Finance minister Nirmala Sitharaman union budget present करेगी और इस बजट से अलग अलग सेक्टर से कई एक्सपेक्टेशंस की जा रही है। न्यूज़पेपर एनालिसिस के मुताबिक कुछ एक्सपेक्टेशंस इस प्रकार है। मेडिकल इंश्योरेंस में जीएसटी रेट 18 परसेंट से 5 परसेंट तक रिड्यूस करने की मांग की जा रही है। लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम में रिडक्शन की तरह सेक्शन 80C के अंदर ट्रैवल, होम और पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस प्रीमियम में भी रिडक्शन की एक्सपेक्टेशन की जा रही है। पेंशन को टैक्स फ्री बनाने की बात की जा रही है, जिससे कि इंडिया को पेंशन सोसाइटी बनाया जा सके। इंश्योरेंस सेक्टर की एक्सपेक्टेशन है कि टैक्स एग्जेम्पशन लिमिट को डेढ़ लाख से ढाई लाख तक बढ़ाया जाए। सेविंग्स अकाउंट में मिले इंटरेस्ट को दस हजार रुपए से बढ़ाकर तीस हजार रुपए तक इंटरेस्ट में डिडक्शन मांगी जा रही है। इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स खरीदने पर लिए गए लोन्स के इंटरेस्ट पर डेढ़ लाख रुपए तक का एडिशनल इनकम टैक्स डिडक्शन की मांग की जा रही है। बैंक्स में पाँच लाख तक के फिक्स डिपॉजिट में इंटरेस्ट टैक्स फ्री करने की एक्सपेक्टेशन की जा रही है। पीपीएफ की एनुअल कंट्रीब्यूशन लिमिट को डेढ़ लाख से तीन लाख तक बढ़ाने की मांग की जा रही है। यह सब online news के हिसाब से किए गए आंकलन में से लिए गए कुछ एक्सपेक्टेशंस हाईलाइट्स है, जो कि इस बार Union Budget 2023-24 से की जा रही है। यह थी जीविशा तोशनीवाल की report the true hunt channel के लिए।